Hello friends, welcome back. CDSL stock का एनालिसिस करेंगे और देखेंगे CDSL स्टॉक में फ़िलहाल के टाइम में बहुत अच्छा ऊपर की तरफ मोमेंटम मिल रहा है। इनफैक्ट देखेंगे मार्च महीने से स्टॉक ने एक ऊपर लो अपर हाई अपर हाई बना रहा है, देख सकते हैं। एक स्टॉक में एक ब्रेकआउट आया था जो कि लेवल था तेरह सौ रुपये का। स्टॉक तेरह सौ रुपये के ऊपर एक ब्रेकआउट देके स्टॉक नियरली पाँच छः वीक तक एक ही जगह पे सस्टेन किया हुआ था। उसके बाद एक, एक इस महीने में एक ब्रेकआउट आया जो कि लेवल था चौदह सौ रुपये के ऊपर। तो स्टॉक का अभी का प्राइस चल रहा है पंद्रह सौ चौदह रुपये। तो देखते हैं हम लोग पास का सपोर्ट टारगेट क्या है और रेजिस्टेंस क्या है। स्टॉक का हम लोग को पास का रेजिस्टेंस लेवल दिख रहा है जो कि सोलह सौ रुपये का, और पास का सपोर्ट लेवल है जो कि है तेरह सौ पचास रुपये के करीब में। अगर स्टॉक तेरह सौ पचास रुपये के ऊपर बना हुआ है तो स्टॉक हंड्रेड परसेंट ऊपर की तरफ मोमेंटम करते रहेगा। तो हम लोग का पहला टारगेट होने वाला है यहाँ से सोलह सौ रुपये और दूसरा टारगेट होने वाला है अगर सोलह सौ रुपये के आसपास में स्टॉक एक साइडवेज हो जाए, जैसे यहाँ पे पाँच छः वीक सस्टेन किया, वैसे सोलह सौ रुपये के पास में पाँच छः वीक अगर यहाँ पे थोड़ा बड़ा टाइम स्पेंड करता है फिर ब्रेकआउट आता है तो हम लोग को पहला टारगेट होने वाला अठारह सौ रुपये और दूसरा टारगेट होने वाला टू थाउजेंड रुपीज़, जो कि CDSL में ईजिली देखने मिल सकता है। क्योंकि देखेंगे पिछले दो साल से स्टॉक ने कुछ ज़्यादा मूवमेंट नहीं किया था, एक साइडवेज ट्रेंड में फंसा हुआ था। तो पिछले दो साल में कुछ मूवमेंट नहीं किया, फिर एक अप ट्रेंड चालू हुआ है स्टॉक में, तो एक अच्छा खासा ऊपर की तरफ इन्वेस्टर लोग को टारगेट दे सकता है स्टॉक में। Thank you friends.